Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हम लोगों ने एट्थ क्लास के जो चार चैप्टर हैं complete कर लिए थे, ठीक है। और आज हम करेंगे चैप्टर नंबर फाइव उद्योग। तो लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों से जो क्वेश्चन पूछा था तो सभी बच्चों ने सही आंसर दिया था, जो भी रेगुलर हैं। तो जिसमें मंजू बाला हैं, पूजा मेहरा हैं, तो उन्होंने जनसंख्या बताई थी छह करोड़ पचासी लाख, ठीक है। प्रीतिका है, महेश मेहरा थे और गौरियम, आशा मीना, इसके अलावा जो है नाम था सुनीता बाई का। तो सभी बच्चे जो रेगुलर रहते हैं वो सभी आंसर देते हैं। तो देखिए आप लोगों को इसका फायदा जो है वो जरूर होगा। जो भी रेगुलर चैप्टर पढ़ते हैं, क्वेश्चन आंसर सीरीज होती है उसमें भी सभी लोग पार्टिसिपेट करते हैं और यहाँ जो मेरे द्वारा क्वेश्चन पूछा जाता है वह भी आप सभी सही बताते हैं, ठीक है। तो ये सब कुछ आप लोगों के लिए ही है, इसमें मेरा कोई भी फायदा नहीं है, आप लोगों का ही फायदा है। हो सकता है कि मैं आप लोगों से कोई क्वेश्चन पूछूं और आपके एग्जाम में वही क्वेश्चन आ जाए। आइए चलिए chapter 5 जो है वो अब हम पढ़ते हैं, उद्योग यानी इंडस्ट्री, और आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। जो बच्चा 2nd grade का है, 1st grade का है, चाहे वो रीट का बच्चा है, सभी को राजस्थान का जीके जो है वो पढ़ना बहुत कंपलसरी है, जरूरी है। हम दिन प्रतिदिन अनेक वस्तुओं का उपयोग करते हैं, जैसे टूथब्रश, टूथब्रश, टूथपेस्ट, साबुन, कपड़े, सौंदर्य प्रसाधन की वस्तुएं, कंप्यूटर, बिस्किट, बर्तन, पेन, कागज, परिवहन के साधन, घड़ी, कपड़े आदि। तो इनका यूज जो है वो हम डेली करते हैं। तो हम सोचिए कि इन सब वस्तुओं का निर्माण जो है वो कहाँ होता है, कहाँ पर ये चीजें जो है वो बनाई जाती होंगी। तो ये सब वस्तुएं किसी न किसी औद्योगिक इकाई में ही बनती हैं। औद्योगिक इकाई का अर्थ होता है किसी एक विशेष उद्योग से तकनीकी सहायता से कच्चे माल से हमारे लिए उपयोग में आने वाली वस्तुओं का निर्माण करने वाली इकाई उद्योग कहलाती है, ठीक है। तो तकनीकी सहायता का प्रयोग करके, मशीनरी का प्रयोग करके उस कच्चे माल का क्या करते हैं, वस्तुएं बनाने में प्रयोग किया जाता है। तो जहां पर ये निर्माण होता है उस इकाई को उद्योग कहते हैं। उद्योगों को द्वितीयक व्यवसाय भी कहा जाता है। जहां कृषि जो है वो हमारी प्राथमिक व्यवसाय है, पशुपालन प्राथमिक व्यवसाय है, वहीं पर उद्योग जो है वह द्वितीय व्यवसाय के अंतर्गत आता है। इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है। और उद्योग किसे कहते हैं ये भी याद रखिएगा, कच्चे माल का पक्के माल में या बहुत सारी वस्तुओं के निर्माण करने वाली इकाई को हम उद्योग कहेंगे।
द्वितीयक व्यवसाय से अर्थ उन कार्यों से है जहाँ पर प्राथमिक क्रियाकलाप से कच्चा पदार्थ प्राप्त कर उसमें परिवर्तन कर उसके मूल्य और उपयोगिता में वृद्धि की जाती है। तो कच्चा माल यानी कि जो प्राथमिक क्रियाकलाप है उसका परिवर्तन कर दिया जाए तो वह द्वितीयक व्यवसाय बन जाता है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए कपास, कपास जो है वह प्राथमिक व्यवसाय के अंतर्गत आता है और इसे हम परिवर्तित करके कपड़ा बनाते हैं, तो ये क्या बन गया, ये द्वितीयक व्यवसाय बन गया। उद्योग के अंतर्गत आता है कपड़ा बनना। गन्ने से जैसे कि शक्कर चीनी बन रही है, सोने से आभूषण बनना, गेहूँ से गेहूँ से क्या बनना, बिस्किट बनना, लोहे से उपकरण बनाना, ये सभी क्या है, ये सभी उद्योग की श्रेणी में आ जाएँगे, द्वितीयक व्यवसाय की श्रेणी में आ जाएँगे। इस अध्याय में हम द्वितीयक व्यवसायों का ही अध्ययन करेंगे। तो इस बॉक्स में देखिए, यह भी जाने आर्थिक क्रियाएँ धन की प्राप्ति हेतु किए जाने वाले वे समस्त क्रियाकलाप जिनसे मानव अपने और अपने परिवार का भरण पोषण और जीवन यापन करता है, सामान्यतः आर्थिक क्रियाएँ कहलाती हैं। तो यहाँ पर आर्थिक का मतलब ही क्या हो गया, यानी धन को प्राप्त करने वाली ऐसी क्रियाएँ, ठीक है, जहाँ मानव अपने परिवार और खुद के भरण पोषण के लिए कार्य करता है तो वे सभी क्रियाएँ आर्थिक क्रियाएँ कहलाएँगी। जैसे कि कृषि, कृषि जो है करता है ताकि उसे धन की प्राप्ति हो सके और अपने परिवार का भरण पोषण हो सके। साथ में पशुपालन किया जाता है, वानिकी, खनन किया जाता है, विनिर्माण, परिवहन और अन्य कई सेवाएँ। ये सभी क्रियाएँ किसमें आएँगी, आर्थिक क्रियाएँ आएँगी, क्योंकि उद्देश्य यही है धन प्राप्त करना और इसके अलावा जो है वह अपने परिवार का भरण पोषण करना कृषि और पशुपालन से। हमारे राज्य में कई तरह के उद्योगों का विकास हुआ है। हालाँकि दीर्घकाल से यहाँ लघु और घरेलू उद्योग संचालित होते रहे हैं, किंतु आजादी के बाद बड़े पैमाने पर लघु और कुटीर उद्योगों का विकास हुआ है। ठीक है, तो हमारे तो देखिए राज्य में कई तरीके के उद्योगों का विकास हुआ था, जहाँ दीर्घकाल से ही यानी बहुत लंबे टाइम से पहले से ही लघु और घरो जो घरेलू उद्योग है वह संचालित होते रहे हैं। लेकिन स्वतंत्रता के बाद, आजादी के बाद जो है यही उद्योग जो है वो बड़े पैमाने पर लघु और कुटीर उद्योगों का विकास हुआ है। इन उद्योगों का राजस्थान की अर्थव्यवस्था में अहम योगदान है। ठीक है, तो कुछ उद्योग जो लघु उद्योग पहले थे, घरेलू उद्योग जो संचालित होते थे और अब वो बहुत बड़े पैमाने पर कार्य होने लगा है, जैसे कि माचिस उद्योग है, डिबिया उद्योग है। ठीक है, तो इस तरीके के एक परिवार के द्वारा ही वो कार्य जो है किया जाना कुटीर उद्योग के अंतर्गत आता है। तो सभी को कार्य मिल सके, रोजगार मिल सके, तो यह कार्य जो है वो बड़े पैमाने पर अब इसका विकास हुआ है लघु और कुटीर उद्योगों का। आओ अभ्यास करें। अब आप अपने गांव, शहर या मोहल्ले के विभिन्न उद्योगों की सूची तैयार कीजिए। यह भी पता लगाइए कि इन विभिन्न व्यवसायों उद्योगों के लिए कच्चा माल क्या है और यह कहाँ से आता है। ठीक है, rajasthan में लघु और कुटीर उद्योगों का विकास, तो ये हमें ध्यान में रखना है। राज्य में औद्योगिक वातावरण बनाने, स्थानीय संसाधनों के अधिकतम उपयोग करने, उत्पादकता में सुधार करने, बुनियादी ढांचे को विकसित करने के लिए लघु एवं वृहद स्तर के कई उद्योगों की स्थापना की गई है। राज्य में वित्तीय साधनों की कमी, कच्चे माल की कमी, सीमित बाजार, उत्पादित वस्तुओं की गुणवत्ता, ऊर्जा की कमी, अवशिष्ट पदार्थों के उपयोग की सीमित संभावना, अनुसंधान और आधुनिक प्रौद्योगिकी की जानकारी का अभाव आदि लघु और कुटीर उद्योगों की प्रमुख समस्याएं रही हैं। तो यहाँ rajasthan में लघु और कुटीर उद्योगों के विकास में जो है यहाँ समस्याएं जो है वह रही हैं। कौन सी? एक तो कच्चे माल की कमी होना, उसके अलावा जो है यहाँ पर जो है वित्तीय साधनों की जो है कमी रहना, इसके अलावा देखिए सीमित बाजार होना, बाजार जो है वह इतना बड़ा ना होना और जो वस्तुएं हैं उनकी गुणवत्ता में भी कमी आना। तो ये सभी चीजें जो हैं लघु और कुटीर उद्योगों की समस्याएं जो है rajasthan में देखी गई हैं। कुटीर और लघु उद्योगों के विकास के लिए rajasthan लघु उद्योग निगम प्रयासरत है। यह निगम रियायती दरों पर ऋण, तकनीकी सहायता और विपणन की सुविधाएं जो है वो प्रदान करता है। इन उद्योगों में राज्य के कई लोगों को रोजगार भी प्राप्त होता है। हालांकि कुटीर लघु उद्योगों के विकास में समस्याएं देखी गई हैं, लेकिन फिर भी जो है rajasthan लघु उद्योग जो है वह इसके लिए प्रयासरत है, कार्य जो है वह सुचारू रूप से करने की, आगे बढ़ाने की सोच रहा है। ठीक है, और यह निगम जो है रियायती दरों पर यानी कम दरों पर जो है ऋण भी उपलब्ध करवाता है। ऐसी अनेक जो है तकनीकी सहायता, विपणन की सुविधाएं जो है वो प्रदान की जाती हैं, जिससे कि इन उद्योगों से राज्य के कई लोगों को रोजगार प्राप्त होता भी है। तो देखिए ये चित्र जो है इसमें देखिए मिट्टी से बर्तन का जो है निर्माण किया जा रहा है। ठीक है, तो ये छोटे स्तर पर होने वाले उद्योगों की श्रेणी में आ जाएगा। ये देखिए बांस से वस्तुओं का निर्माण, एक ही परिवार के या एक ही गांव में ऐसे छोटे-छोटे जो है कुटीर उद्योग जो है वो बना दिए जाते हैं, जिससे लोगों को रोजगार भी मिल सके। ठीक है, और उद्योग जो है उसका विकास भी हो सके। तो यहाँ पर बांस से ये जो टोकरी है ये बनाई जा रही है महिलाओं के द्वारा।
नेक्स्ट देखिए, हथकरघा उद्योग। इस प्रकार के उद्योग बहुत कम पूंजी के निवेश पर भी रोज़गार प्रदान करते हैं। तो यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट है, वह बहुत कम जो है, वह किया जाता है, ठीक है? और इस तरीके से लोगों को रोज़गार भी मिल जाता है। इनमें अधिकांश कार्य हाथों से होता है छोटी छोटी मशीनों से होता है, उपकरणों द्वारा किया जाता है। ऊनी शॉल हो गई, कोटा डोरिया वाली साड़ियाँ हो गई, दरियाँ हो गई, निवार हो गई, निवार यानी कि जिससे कि वो जो चारपाई होती है उसे बुना जाता है। आदि का निर्माण जो है वो हथकरघा से किया जाता है। राजस्थान के अनेक जिलों में बुनकर इन कार्य को करते हैं। तो हथकरघा उद्योग जो है, जो कि बहुत कम ही पूंजी के निवेश पर लोगों को रोज़गार प्रदान करता है। तो यहाँ पर देखिए कुटीर उद्योग की श्रेणी में देखिए यहाँ पर और हाथों से वस्त्र जो है, ये महिला जो है वो बना रही है। तो ये सभी हथकरघा उद्योग के अंतर्गत आ जाएगा। सूती, ऊनी और रेशम के धागों से विभिन्न प्रकार के वस्त्र, दरियाँ, कंबल, चद्दर, शॉल आदि बनाए जाते हैं। ऊनी खादी में जैसलमेर की बरड़ी, बीकानेर के कंबल, जैसलमेर और जोधपुर की मैरीनो खादी जो है वो प्रसिद्ध है। ठीक है, अब ये लाइन जो है आपके एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। खादी एवं ग्रामोद्योग संस्थाओं के संचालन में सूती, ऊनी और रेशमी धागों से बनी वस्तुओं के अलावा मधुमक्खी पालन है, अगरबत्ती निर्माण, चर्म उद्योग के अंतर्गत जूते, चप्पल, पर्स, थैले आदि वस्तुओं का निर्माण किया जाता है। अब देखिए, ये चैप्टर पढ़ने का क्या सेंस रहता है कि हमें जो चैप्टर है वह अच्छे से इसलिए पढ़ना चाहिए ताकि हमारी समझ का विकास हो सके, हम उन चीजों को अच्छे से जान सके, जिससे कि हमें जो भी फैक्ट होंगे वो भी याद हो पाएँगे। इसीलिए चैप्टर जो है वो पूरा पढ़ा जाता है। राज्य सरकार द्वारा बिक्री कर में छूट, बिक्री केंद्र की स्थापना, कार्यशील पूंजी हेतु ब्याज का अनुदान, यातायात अनुदान के रूप में बुनकरों को सहायता दी जाती है। हमारी सरकार हथकरघा उद्योग के विकास के लिए अनेक योजनाएँ जो है संचालित भी कर रही है। तो राज्य सरकार इन हथकरघा उद्योगों को इनकी जो बिक्री कर होती है इसमें छूट देती है। बहुत सारे बिक्री केंद्र की स्थापना की जाती है जहाँ पर जो है सामान लाकर बेचा जा सकता है। कार्यशील पूंजी हेतु ब्याज जो है, ब्याज का अनुदान, यातायात अनुदान के रूप में बुनकरों की हेल्प की जाती है। हथकरघा उद्योग के बाद देखिए कृषि आधारित लघु उद्योग। राजस्थान में कुछ उद्योग कृषि से प्राप्त उत्पादों पर संचालित हो रहे हैं। तो यहाँ पर कृषि पर आधारित हैं लघु उद्योग। वो कौन-कौन से हैं?
जौ, तिलहन, बीज, मसाले, मोटे अनाजों के उत्पादन में राजस्थान भारत का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। तो यहाँ पर ये उद्योग जो है ये कृषि पर आधारित है और यहाँ भारत सबसे बड़ा उत्पादक राज्य किन किन में है? तो यहाँ कृषि से उत्पादित जौ है, तिलहन है, बीज, मसाले और जो मोटे अनाज हैं इसमें। दलहन यानी कि सभी प्रकार की दालें। दलहन फसलों से दालें बनाना एक महत्वपूर्ण उद्योग है। चना, मूंग, उड़द, चवले आदि की दाल से संबंधित उद्योग राजस्थान के विभिन्न जिलों में पाए जाते हैं। कोटा, बूंदी, भीलवाड़ा और उदयपुर जिलों में गन्ने के रस से गुड़ और खांडसारी का निर्माण भी किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए पानी की जो सुविधा है वह रहती है, तो यहाँ पर गन्ना जो है उगता है, तो गन्ने के रस से गुड़ और खांडसारी का निर्माण जो है इन क्षेत्रों में होता है, कोटा, बूंदी, भीलवाड़ा और उदयपुर में, क्योंकि यहाँ की भूमि जो है वो नम है। इन जिलों में यह उद्योग ग्रामीण स्तर पर अधिक लोकप्रिय है। राज्य में सरसों की खल तेल से संबंधित लघु और कुटीर उद्योगों का पर्याप्त विकास हुआ है। तो यहाँ हम कृषि से आधारित जो कृषि पर आधारित उद्योग हैं उनकी बात कर रहे हैं। तो यहाँ अलवर, भरतपुर, सवाई माधोपुर, जयपुर, यहाँ सर्वाधिक जो है अलवर भरतपुर साइड में सरसों की अधिक पैदावार के कारण जो है तेल घानी उद्योग पाए जाते हैं। पूछा जा सकता है कि तेल घानी उद्योग जो है वह सर्वाधिक कहाँ पाए जाते हैं, तो अलवर, भरतपुर, सवाई माधोपुर, जयपुर में पाए जाते हैं। अजमेर जिले में मूंगफली की खल से तो कोटा, बूंदी, बारा, पाली जिलों में तिल्ली की खल और तेल से संबंधित उद्योग संचालित हैं। तो याद करिए मैप को, तो यहाँ पर पूर्वी साइड में देखिए यहाँ पर जो है सरसों के तेल की पैदावार, यहाँ पर यहाँ पर देखिए सरसों के तेल की पैदावार जो है वो सर्वाधिक देखने को मिलती है। वहीं पर अजमेर साइड में आप देखिए मूंगफली की खल की पैदावार देखने को मिल रही है। कोटा और बूंदी, बारा और पाली यहाँ जो जिले हैं यहाँ तिल्ली की खल खल जो है यानी कि तिल्ली का जो तेल है वो यहाँ पर आपको मिलेगा, तो इससे संबंधित उद्योग यहाँ संचालित होते हैं। ठीक है, तो ये सब चीजें जो है वो आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान में कृषि आधारित उद्योगों के विकास हेतु अलवर, जोधपुर, कोटा, गंगानगर आदि जिलों में रीको द्वारा फूड पार्क विकसित किए गए हैं। कहाँ पर? अलवर, जोधपुर, कोटा, गंगानगर आदि जिलों में।
ये ध्यान रखें। सबसे पहले तो मैं आपको हर चैप्टर में एक बात ज़रूर बोलती हूँ कि मैप जो है उसको आप रट लें। मैप के जो भी आपके डिस्ट्रिक्ट हैं, ज़िले हैं, उनको आप बहुत अच्छे से ध्यान में रख लें, क्योंकि अब आगे चल के जो भी चीज़ें आएँगी तो आपके माइंड में सबसे पहले क्लिक होना चाहिए कि किसकी बात हो रही है, जोधपुर की, कोटा की, गंगानगर की, तो वो कहाँ है, ठीक है, किस साइड है, पूरब में है, पश्चिम में है, उत्तर में है या दक्षिण में है। तो ये तो अपने आप ही आपको ध्यान में आ जाएगा। तो इसी से संबंधित जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि इस क्षेत्र में जो है वो ये चीजें मिलेगी। नेक्स्ट देखिए, खनिज आधारित लघु उद्योग। वे उद्योग जो खनिज एवं धातुओं को कच्चे माल के रूप में प्रयोग में लाते हैं तो खनिज आधारित उद्योग कहलाते हैं। कौन से? जो खनिज और धातुओं को कच्चे माल के रूप में प्रयोग में लाते हैं तो वो खनिज आधारित उद्योग कहलाएँगे। राजस्थान खनिज की दृष्टि से एक संपन्न राज्य है। राजस्थान में सर्वाधिक उपलब्ध खनिज रॉक फॉस्फेट है, सबसे ज्यादा। देश का 90% जो है वो फॉस्फेट जो है वो राजस्थान में मिलता है। उदयपुर, जैसलमेर, सीकर आदि जिलों में उससे संबंधित उद्योग संचालित हो रहे हैं। सीसा व जस्ता भी राजस्थान में पाए जाते हैं और यहाँ के ये प्रमुख खनिज हैं। फॉस्फेट जो है वो 90% तक यहाँ मिलता है। इसके अलावा सीसा, जस्ता वह भी पाए जाते हैं। उदयपुर, भीलवाड़ा, राजसमंद आदि में इससे जुड़े उद्योग हैं। झुंझुनू, उदयपुर, अलवर, सिरोही, बीकानेर, सीकर में तांबे से जुड़े उद्योग हैं। तो यहाँ तांबा फैक्ट्री जो है वो आपको सर्वाधिक देखने को मिलेगी। सर्वाधिक जो तांबे के लिए प्रसिद्ध है झुंझुनू, ठीक है। राज्य में जिप्सम, अभ्रक, चूना पत्थर, लोहा, अयस्क, मैंगनीज से जुड़े उद्योग भी राजस्थान की अर्थव्यवस्था को मजबूती प्रदान कर रहे हैं। तो कृषि से ज्यादा जो है खनिज आधारित लघु उद्योग जो है यहाँ आपको राजस्थान में देखने को मिलते हैं। राजस्थान में सोने, चांदी और पीतल के आभूषण विभिन्न नगरों और कस्बों में बनाए जाते हैं। विभिन्न प्रकार के रत्नों की कटाई, घिसाई और पॉलिश एक प्रमुख कुटीर उद्योग बन चुका है। तो यहाँ पर ये देखिए, ये है संगमरमर उद्योग, ठीक है। जयपुर में जौहरी बाजार सोने चांदी के आभूषणों एवं रत्नों के लिए एक विश्व विख्यात केंद्र है। तो भारत में ही नहीं, विश्व विख्यात केंद्र है जयपुर का जौहरी बाजार। हाथी दांत से आभूषण का निर्माण किया जाता है और मीनाकारी का कार्य भी राज्य में किया जाता है। पीतल और तांबे के बर्तन राजस्थान के कई जिलों में बनाए जाते हैं। हजारों लोगों को इससे रोजगार भी मिलता है।
राजस्थान में विभिन्न प्रकार के पत्थर जो हैं वो बहुतायत में पाए जाते हैं। तो यहाँ पत्थर पाए जाते हैं तो पत्थरों की जो है कटाई, पॉलिश, घिसाई से संबंधित जो है कई लघु और कुटीर उद्योगों का विकास हुआ है। तो जितने ज्यादा उद्योगों का विकास होता है उतना ही अधिक जो है वो लोगों को रोजगार भी मिलता है। राजसमंद, नागौर, उदयपुर, अजमेर, बांसवाड़ा आदि जिलों में संगमरमर, धौलपुर में लाल संगमरमर, जैसलमेर में पीला पत्थर, कोटा में कोटा स्टोन और जालौर में ग्रेनाइट उद्योग का विकास हुआ है। तो यहीं से जो है वो प्रश्न भी आपके एग्जाम में पूछ लिया जाएगा, इसीलिए मैं बोलती हूँ चैप्टर पढ़ना बहुत जरूरी है। और उसके बाद जो है आप अपने नोट्स बनाना चाहें तो नोट्स बनाइए इन चैप्टर से, या आप लोग क्वेश्चन आंसर जो है उनको करिए, तो यहाँ चैप्टर जो है वह भी आपका complete होता है। संगमरमर एवं ग्रेनाइट पत्थरों का निर्यात विदेशों में भी किया जाता है। तो विदेशों तक जो है वो हमारे देश से जो है पत्थर जो है जाता है, ठीक है, संगमरमर और ग्रेनाइट। और वहीं जयपुर का जौहरी बाजार जो है वो विश्व विख्यात केंद्र है जयपुर में, ठीक है, कौन सा? जौहरी बाजार। इनके अतिरिक्त इलेक्ट्रिकल एवं इलेक्ट्रॉनिक से संबंधित उद्योग, कंप्यूटर द्वारा प्रिंटिंग, निमंत्रण पत्र और ग्रीटिंग कार्ड आदि तैयार करने संबंधी उद्योग, छोटी मशीनें और उनसे संबंधित उपकरण, लोहे के बोल्ट, कील आदि बनाने के लिए भी कुटीर और लघु उद्योग इकाइयों के रूप में कार्य करते हैं। तो कई छोटी-छोटी मशीनें, उनसे संबंधित जो उपकरण हैं वह बनाने के लिए भी कुटीर और लघु उद्योग जो है एक इकाई के रूप में कार्य कर रहे हैं। तो आज का वीडियो हम यहीं तक करेंगे और जो भी पढ़ाया है इसको आप एक बार जरूर देखिएगा, वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखिए जिससे कि आपको सभी चीज़ें समझ में आ सकें, ठीक है। बुक की रीडिंग करना बहुत ज़रूरी है और जो लोग इसको इग्नोर कर देते हैं वो बाद में पछताते हैं कि हमें जो है बुक को फॉलो करना चाहिए था। पहले तो बच्चे यही घबरा जाते हैं कि हमें जो है six class, seventh class, eighth, nine, tenth, पता नहीं कितनी बुकें पढ़नी पड़ेंगी, एक एक चैप्टर पढ़ना पड़ेगा और उसके बाद जो है जब हम उन क्वेश्चन आंसर को करेंगे तो हमारा टाइम वेस्ट हो जाएगा। टाइम वेस्ट नहीं होता है, ये गलती जो है वो आप बिल्कुल ना करें। टाइम नहीं वेस्ट हो रहा है, इससे आपकी जो है समझ जो है उसका विकास हो रहा है। क्वेश्चन आंसर जो है वो आपको बहुत जल्दी से आपको लर्न हो जाएंगे। तो इसीलिए मैं आपको बार-बार ये चीज़ें बोलती हूँ, ठीक है। जिनके पास टाइम है वो लोग इसका भरपूर फायदा उठाएं। बाद में वापस आने का कोई सेंस नहीं रहता है, कोई मतलब नहीं रहता है, तब आपके पास टाइम भी नहीं होता है। इसीलिए अपनी आंखों से इन बुकों को निकालना बहुत जरूरी है। और पढ़ने वाले बच्चों के लिए और कोई भी काम नहीं होता है पढ़ाई के अलावा। तो आप लोग इन्हें या तो चैप्टर को एक दो बार जो है वो पढ़िए, और यहाँ समझ में नहीं आता है आपको तो क्वेश्चन आंसर के माध्यम से वहाँ सारी चीज़ें और भी क्लियर हो जाती हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.